अब तक शराब से जुड़ी कई खबरें आई हैं जहां पर शराब पार्टी हो रहा होता है या कोई शराब पी रहा होता है, लेकिन राजधानी पटना से एक ऐसी खबर आई है जहां शराब के साथ शबाब की भी पार्टी हो रही थी। यानी एक सरकारी कार्यालय में जो सरकारी कर्मचारी है वहां शराब भी पी रहा था और शबाब की व्यवस्था थी। शबाब मतलब आप समझ रहे होंगे। वहां से एक महिला अर्धनग्न अवस्था में पाई गई। उसके बाद जो है लोग, लोगों ने वहां उसका वीडियो बना लिया। हालांकि वीडियो बनाने के दौरान जो सरकारी कर्मचारी थे वो उससे हाथापाई करने लगे, फिर भी लोगों ने उस वीडियो को बना लिया और वो वीडियो जो है वो वायरल कर दिया है। हालांकि हम इस वीडियो की पुष्टि नहीं करते हैं। हालांकि वीडियो ने पंचायती राज विभाग को पत्र लिखा है और कहा है कि इसके लिए जिम्मेदार जो पंचायत सचिव हैं उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। आपको बता दें कि अगर यही वीडियो कोई आम जनता का वायरल हुआ होता तो अब तक वो जेल की सलाखों के पीछे होता। लेकिन ये पूरी खबर जो है वो पटना के Bihta के कटेश्वर पंचायत सचिव का है। उसके सरकारी कार्यालय में जो उसे आवंटन हुआ है सरकार की तरफ से, सरकारी कार्यालय में लगातार वहां शराब की पार्टी हो रही थी। स्थानीय लोग जो है थानेदार को सूचना देते थे, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। और जब थानेदार ने कोई कार्रवाई नहीं की, उसके बाद स्थानीय लोगों ने ऑन the spot धावा, धावा, धावा बोल दिया और वीडियो बनाने लगे, जहां पर साफ तौर पर देखा जा सकता है कि वहां पर जो आ, सरकारी कर्मचारी हैं वो शराब की पार्टी कर रहे हैं। इसके अलावा वहां एक महिला जो है वो अर्धनंग अवस्था में पाई गई है। हालांकि बीडीओ ने इसका, इसके पत्र जो है वो पंचायती राज विभाग को लिखा है और कहा है कि इस पर कार्रवाई की जानी चाहिए। लेकिन सवाल तो लगातार उठेगा कि जब एक बोतल शराब रखने के जुर्म में किसी को 5 साल की सजा सुना दी जाती है, तो वैसी परिस्थिति में एक सरकारी कर्मचारी अपने आवास पर आए दिन शराब की पार्टी करता है और शराब की भी व्यवस्था रहता है, रहती है, लेकिन स्थानीय लोगों की शिकायत के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं होती है और उसके बाद लोगों को बाकायदा उन्हें ऑन the spot video बनाना पड़ता है। और वीडियो बनाने के बाद भी जो है बीडीओ साहब ने अब पंचायती राज विभाग को पत्र लिखा है। हालांकि कल ही एक बड़ी खबर आई जहां मद्य निषेध विभाग के परिसर से, जहां से पूरे बिहार में शराबबंदी को सफल बनाने का जिम्मा जिस मुख्यालय के पास है, वो उसके परिसर से जो है खाली शराब की बोतली मिली। तो अब ये बताने की जरूरत नहीं है, आप भी जानते होंगे कि जो आप रहते हैं वहां किस तरीके से जो है शराब खुलेआम मिल रहा है। शराब पीने वाले को पकड़ा जा रहा है लेकिन बेचने वाले को नहीं पकड़ा जा रहा है। ये बातें जो हैं जग जाहिर हो चुकी हैं। पिछले 90 दिनों में कितने लोगों को आजीवन कारावास की सजा हुई है, कई लोगों को 10 साल की सजा यानी उससे ज्यादा, और उससे ज्यादा कई लोगों को 5 साल की सजा हुई है। ये 3 महीने के अंदर का डेटा है। लेकिन कई ऐसे दरोगा हैं कि, कि कई ऐसे अधिकारी हैं जिन पर कोई कार्रवाई नहीं होती है। कि आपने कभी सुना कि किसी अधिकारी को जो है कोई सजा दी गई हो, लेकिन ये जरूर हुआ है कि शराब के नाम पर पासी समाज के नौ लोगों को फांसी की सजा हुई है और चार महिलाओं को उम्र कैद की सजा हुई है। लेकिन कितने दरोगा, यहां तक कि जो मद्य निषेध विभाग के एसपी हैं उनको भी इस मामले में गिरफ्तार किया गया कि शराब माफिया के साथ उनका गठजोड़ था। अगर वाकई में सरकार इसको लेकर काफी गंभीर है तो पहले ऐसे अफसरों पर कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि अगर ऐसे अफसरों पर कार्रवाई नहीं होगी तब तक शराबबंदी सफल हो ही नहीं सकता, चाहे CM Nitish इसके लिए कितना भी हाथ पांव क्यों ना मार लें। और लगातार ये सवाल उठता है कि बड़ा से बड़ा शराब माफिया जो है वो कहीं ना कहीं सत्ता का हाथ जो है उसके सिर के ऊपर है और इसलिए वो नहीं पकड़ा जा रहा। और, और जो लाखों करोड़ का पैरेलल इकोनॉमी खड़ा किया गया है वो पैसा चंदा के तौर पर सरकार को जाता है, जेडीयू पार्टी के खाते में जाता है। ऐसा आरोप लगातार विपक्षी पार्टियां करती रहती हैं। और जब बड़े शराब माफिया की गिरफ्तारी नहीं होती है तब कहीं ना कहीं लोगों में ये मैसेज जाता है कि वाकई में जो बड़े शराब माफिया हैं उसको कहीं ना कहीं सत्ता का संरक्षण मिल रहा है। अब देखने वाली बात होगी कि बीडीओ ने जो पत्र लिखा है उस पर क्या कुछ कार्रवाई होती है, जहां पर एक सरकारी कार्यालय में पंचायत सचिव जो है वो शराब की पार्टी कर रहे थे। इसके साथ ही साथ वहां एक महिला जो है वो आपत्तिजनक स्थिति में मिली जो बिल्कुल अर्धनग्न थी, यानी वहां शराब की पार्टी के साथ साथ शराब की भी पार्टी चल रही थी। आप देखते रहें Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।